नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel for your success में। दोस्तों, घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के जनवरी से लेकर अगस्त 2023 के संस्करणों में से टॉप इंपॉर्टेंट हमने 125 क्वेश्चंस की एक क्विज तैयार की है। अगर आप इस क्विज में से 100 प्लस MCQs अगर आपके सही होते हैं तो आपकी जो करंट अफेयर की तैयारी काफ़ी अच्छी रहेगी इसमें। अगर इससे कम आते हैं तो आपको और ज़्यादा यहाँ पर तैयारी की आवश्यकता रहेगी। हमारा जो वीडियो रहने वाला है यह एक जनवरी 2023 से लेकर 31 अगस्त 2023 तक के जो टॉप इंपॉर्टेंट 125 क्वेश्चंस की एक MCQ सीरीज रहेगी, जिसके अंदर हमने सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया है, जिसमें अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य, राष्ट्रीय परिदृश्य, खेल जगत, पुरस्कार एवं सम्मान, ग्लोबल इंडेक्सेस जो भी हैं, संयुक्त युद्ध अभ्यास, नियुक्तियाँ, चर्चित पुस्तकें, महत्वपूर्ण दिवस, उनकी थीम, योजनाएं, चर्चित व्यक्ति और विज्ञान प्रौद्योगिकी, ऐप और पोर्टल। तो इसका आंसर आप साथ साथ अपना गैस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस क्विज को। 125 क्वेश्चन क्विज। फर्स्ट क्वेश्चन इसमें है, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस पर जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस राज्य में सर्वाधिक बाघ हैं? सबसे ज़्यादा बाघ कौन से राज्य में है? राइट आंसर यहाँ पर है ऑप्शन ए, एमपी, मध्य प्रदेश। 29 जुलाई 2023 को कार्बेट टाइगर रिजर्व में मनाए गए वैश्विक बाघ दिवस के अवसर पर, जो 29 जुलाई को मनाया जाता है वर्ल्ड टाइगर डे, और इसके अनुसार सबसे अधिक बाघों की आबादी सात सौ पचासी बाघ जो कि मध्य प्रदेश में है। दूसरे स्थान पर है पाँच सौ तिरसठ बाघ कर्नाटक में, 560 उत्तराखंड और 444 महाराष्ट्र में। तो सबसे अधिक बाघ हैं एमपी के अंदर, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किस जिले में राष्ट्रीय शहीद स्मारक और राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, लखनऊ। रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक संजय चंद्रन ने जगजीवन आरपीएफ अकादमी लखनऊ में नवनिर्मित राष्ट्रीय शहीद स्मारक और रेलवे सुरक्षा के लिए राष्ट्रीय संग्रहालय का अनावरण हाल ही में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में चंबल नदी के तट पर विश्व का पहला हेरिटेज रिवर फ्रंट बनाया गया है? उस जिले का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, कोटा जिला। राजस्थान के शिक्षा की काशी कहे जाने वाले कोटा में चंबल नदी के तट पर विश्व का पहला हेरिटेज रिवर फ्रंट बनाया गया है। इसकी कुल लागत 1200 करोड़ रुपए है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में निजी स्पेस कंपनी स्पेस एक्स के द्वारा लॉन्च विश्व का सबसे बड़ा निजी संचार उपग्रह का क्या नाम है? Private space company space X ने हाल ही में एक प्राइवेट कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया है, उसका क्या नाम है? Answer right option A, Jupiter three.
जुलाई 2023 में निजी स्पेस कंपनी स्पेस एक्स के द्वारा एक निजी संचार उपग्रह Jupiter three Falcon Heavy rocket के माध्यम से फ्लोरिडा के नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया, जिसका नाम है जुपिटर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप 2023 में भारतीय टीम ने पहली बार कौन सा पदक जीता है? एशियन सर्फिंग चैंपियनशिप 2023 जिसका आयोजन मालदीव्स में किया गया था। आंसर राइट इसका है ऑप्शन सी, कांस्य पदक जीता है भारतीय सर्फिंग टीम ने। एशियाई सर्फिंग चैंपियनशिप मालदीव के थुलुस्तु द्वीप पर आयोजित की गई थी, जिसमें 18 देशों ने भाग लिया था। इसमें पहली बार भारत भाग ले रहा था और भारत की सर्फिंग टीम ने 2708 अंक हासिल करते हुए तीसरा स्थान हासिल किया और कांस्य पदक जीता है एशियन सर्फिंग चैंपियनशिप के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी के द्वारा क्रिकेट विश्व कप 2023 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन भारत में होना है और इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं अभिनेता शाहरुख खान। 2023 में आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप का ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान को नियुक्त किया गया है और इसके साथ ही उन्होंने अपने कैंपेन भी लॉन्च किया था, it takes one day, it takes one day launch किया है। अगला क्वेश्चन है, कोरियाई ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट का युगल खिताब किसने जीता है? कोरियाई ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट का युगल खिताब किसने जीता है? यहाँ पर डबल्स टाइटल। आंसर राइट है, भारत के खिलाड़ी हैं सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने जीता है कोरियाई ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट। एशियाई चैंपियन हैं सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, इनकी जोड़ी ने हाल ही में इंडोनेशिया के फजर अल्फियान और मोहम्मद रिहान की जोड़ी को हराकर 500 बैडमिंटन टूर्नामेंट कोरियाई ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2023 को जीत लिया है, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। नेक्स्ट, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2023 के अनुसार गरीबी में सर्वाधिक कमी दर्ज करने वाला राज्य कौन सा है? आंसर राइट इसका है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। नीति आयोग की हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसको राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा 2023 के अनुसार 13.5 करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले हैं और इसमें सबसे अधिक जो गरीबी में सर्वाधिक कमी दर्ज करने वाला राज्य रहा वो उत्तर प्रदेश रहा है। अगला क्वेश्चन है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार पहले स्थान पर कौन सा देश है? Henley passport index 2023, right answer है इसका सिंगापुर यहाँ पर पहले स्थान पर आ चुका है। सिंगापुर का पासपोर्ट पहले पहले जापान हुआ करता था, लेकिन अभी हाल ही की जो रैंकिंग जारी की गई है इसमें सिंगापुर का पासपोर्ट पहले स्थान पर आ गया है।
हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 जो कि जुलाई 2023 में जारी किया गया, इसमें विश्व का सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट बना है सिंगापुर का। भारत के पासपोर्ट को स्थान मिला है अस्सीवा, एटीथ रैंक मिली है भारत के पासपोर्ट को। नेक्स्ट, विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप 2023 के पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप 2023 इसका पुरुष वर्ग का खिताब जीता है यहाँ पर। राइट आंसर इस क्वेश्चन का है ऑप्शन बी, कार्लोस अल्कराज ने जीता है यहाँ पर विंबलडन चैंपियनशिप का पुरुष वर्ग का खिताब। जुलाई 2023 में हुए विश्व के नंबर एक खिलाड़ी कार्लोस अल्कराज ने नोवाक जोकोविच को फाइनल में हराकर अपना पहला विंबलडन खिताब जीता है कार्लोस अल्कराज ने। वहीं महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? विंबलडन चैंपियनशिप 2023 का महिला एकल वर्ग का खिताब किसने जीता है? पुरुष वर्ग का जीता है अल्कराज, कार्लोस अल्कराज ने। आंसर राइट है महिला वर्ग में मार्केता वाउंडर सोवा। जुलाई 2023 में आयोजित हुए विंबलडन टेनिस चैंपियनशिप के अंदर महिला वर्ग के अंदर एकल विजेता बनी है मार्केता वाउंडर सोवा, जिन्होंने ओन्स जेबोर को हराकर विंबलडन खिताब जीता है। नेक्स्ट, चंद्रयान तीन को किस रॉकेट के माध्यम से इसरो के द्वारा सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया था? उस रॉकेट का क्या नाम है? आंसर राइट है, उस रॉकेट का नाम था option D L V M three M four इस रॉकेट का नाम था। चौदह जुलाई 2023 को भारत का चंद्रमा पर 615 करोड़ रुपए का तीसरा मिशन सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया गया। इस मिशन का प्रक्षेपण श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से launch vehicle L V M three M four के द्वारा किया गया था और इसी में भारत ने 2023 अगस्त 2023 को चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सॉफ्ट लैंडिंग भी करी है और चंद्रमा पर पहुंचने वाला भारत विश्व का चौथा देश बना है, जबकि चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने वाला भारत पहला देश बना है पूरे विश्व के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान the Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है? Answer right option option A France. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जुलाई 2023 में फ्रांस और यूएई की आधिकारिक यात्रा पर रहे थे। फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रो ने मोदी को फ्रांस के सबसे नागरिक और सैनिक सम्मान the Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया है और पीएम नरेंद्र मोदी ये सम्मान पाने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने समुद्री क्षेत्र में सटीक नेविगेशन के लिए कौन सी प्रणाली विकसित की है? उस प्रणाली का क्या नाम है? Answer right option A, Sagar Sampark. Bharat के पतन, पोत, परिवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने सागर संपर्क नामक एक प्रणाली का उद्घाटन किया है। नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है जिसका नाम है सागर संपर्क।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शिकायत निवारण सूचकांक 2023 में बड़े राज्यों की श्रेणी में शीर्ष स्थान पर कौन सा राज्य रहा है? ग्रीवेंस रिड्रेसल इंडेक्स 2023, इसमें बड़े राज्यों में पहले स्थान पर कौन है? आंसर राइट है उत्तर प्रदेश। केंद्र सरकार ने जुलाई 2023 में शिकायत निवारण सूचकांक जारी किया है, जिसमें उत्तर प्रदेश बड़े राज्यों में पहले स्थान पर है, झारखंड दूसरे स्थान पर है और मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2023 का लोकमान्य तिलक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 ये दिया गया है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी ट्वेंटी संस्कृति कार्य समूह की तीसरी बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया था? जी ट्वेंटी कल्चरल इवेंट्स कह सकते हैं अपन, कल्चरल सांस्कृतिक कार्य समूह है, इसकी तीसरी बैठक का आयोजन कहाँ पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन सी हम्पी। जुलाई 2023 के अंदर जी ट्वेंटी सांस्कृतिक समूह की बैठक कर्नाटक के हम्पी में आयोजित की गई थी। नेक्स्ट, भारत में सिंधु घाटी कांस्य युगीन सभ्यता के समानांतर लोह युगीन सभ्यता के प्रमाण कहाँ पर मिले हैं? आंसर राइट है ऑप्शन डी तमिलनाडु। तमिलनाडु के पुरातत्व विभाग के वरिष्ठ शैक्षणिक और अनुसंधान सलाहकार ने ग्यारहवें विश्व तमिल अनुसंधान सम्मेलन में हालिया पुरातात्विक जांच में सिंधु घाटी कांस्यकालीन सभ्यता के समानांतर लोह युगीन सभ्यता का प्रमाण प्राप्त हुए हैं तमिलनाडु के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में जी ट्वेंटी बैठक की अध्यक्षता किसे सौंपी गई है? वर्ष 2024 के लिए 2023 में जी ट्वेंटी का का मेजबान देश भारत रहा है 2023 के अंदर। 2024 के अंदर इसकी अध्यक्षता किसको सौंपी गई है? आंसर राइट है option C Brazil. Bharat G twenty अध्यक्षता को 2024 के लिए ब्राजील को सौंपी है, जो अगला जी ट्वेंटी देश का प्रेसिडेंसी देश रह, रहने वाला है ब्राजील। ब्राजील पहली बार वर्ष 2024 में जी ट्वेंटी समूह और प्रधानमंत्रियों की वार्षिक बैठक की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक शांति सूचकांक 2023 यानी कि ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर है? सूचकांक, शांति सूचकांक के अंदर। आंसर राइट है ऑप्शन बी, 126वें स्थान पर है Bharat. Institute for Economics and Peace के द्वारा जारी 2023 के ग्लोबल पीस इंडेक्स, जिसमें कि दुनिया के सबसे शांतिपूर्ण देशों की व्यापक रैंकिंग में प्रदान करता है, इसमें जो कि सत्तरवां संस्करण था इस सूचकांक का, भारत 2022 से 9 पायदान चढ़कर 126 स्थान पर पहुंच गया है, जबकि भारत 2022 में भारत 135वें स्थान पर था, अब 2023 में भारत 126वें स्थान पर है।
जबकि पहले स्थान पर इसमें रहेगा आइसलैंड। ठीक है, भारत का स्थान है 126वां और पहले स्थान पर है Iceland, global peace index 2023। Next question, ऊर्जा संचरण सूचकांक 2023 यानी कि एनर्जी ट्रांसमिशन इंडेक्स 2023, इसके अंदर भारत को कौन सा स्थान मिला है 2023 के लिए? आंसर राइट इसका है option C, sixty seventh rank है भारत की, सड़सठवां स्थान है भारत का। विश्व आर्थिक मंच यानी डब्ल्यू वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा भारत को अपने एनर्जी ट्रांसमिशन सूचकांक में वैश्विक स्तर पर सड़सठवां स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि स्वीडन इस सूची में पहले स्थान पर है। ऊर्जा संचरण सूचकांक 2023 वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, जिसका हेडक्वार्टर कोलग्नी स्विट्जरलैंड में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान order of the Nile PM Modi को दिया है? Order of the Nile, right answer option D, मिस्र। मिस्र की अपनी आधिकारिक यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिस्र के सर्वोच्च राज्य सम्मान से सम्मानित किया गया, जिसे ऑर्डर ऑफ द नाइल के नाम से जाना जाता है। मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सीसी के द्वारा उनको यह पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 यानी कि ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023, इसमें भारत का 2023 में क्या स्थान रहा है? आंसर राइट है भारत का यहाँ पर चालीसवां स्थान है भारत का। International institute for management development के द्वारा हाल ही में ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023 जारी किया गया था। इस सूचकांक में पहले स्थान पर डेनमार्क रहा है, जबकि भारत यहाँ पर तीन रैंकों की मामूली गिरावट का के साथ अब भारत 2023 में चालीसवें स्थान पर है, जो कि 2019 और 2021 में भारत तिरालीसवें स्थान पर था, जबकि भारत यहाँ अब चालीसवें स्थान पर है। Next question, global gender gap index 2023, global gender gap index, इसमें भारत का क्या स्थान है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, भारत का एक सौ सत्ताईसवां स्थान है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 और पहले स्थान पर यहाँ पर आइसलैंड है। ग्लोबल पीस इंडेक्स में भी आइसलैंड पहले स्थान पर है और ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भी आइसलैंड पहले स्थान पर है। लैंगिक समानता के मामले में भारत 146 देशों में 127वें स्थान पर है 2023 के इस संस्करण में, जबकि 2022 की अपनी रिपोर्ट में वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक में भारत 146 देशों में से 135वें स्थान पर भारत रहा था 2022 में, जबकि इस बार भारत 127वें स्थान पर है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आयोजित की गई पहली प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023 का आयोजन कहां पर किया गया था? फर्स्ट प्रीमियर हैंडबॉल लीग 2023, इसका आयोजन राजस्थान की राजधानी जयपुर में किया गया था। जून 2023 में प्रीमियर लीग हैंडबॉल का पहला संस्करण जयपुर राजस्थान के सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेला गया था और पहले संस्करण की विजेता टीम रही थी Maharashtra iron man. Next question, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को किस देश के द्वारा सर्वोच्च नागरिक सम्मान grand order of the chain of the yellow star से सम्मानित किया गया है? राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को। आंसर है ऑप्शन बी सूरीनाम। सूरीनाम एक देश है जिसके द्वारा भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को grand order of the chain of the yellow star से सम्मानित किया गया है और द्रौपदी मुर्मू ये सम्मान पाने वाली पहली भारतीय हैं। नेक्स्ट, पांचवें खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2023 में बड़े राज्यों की श्रेणी में पहले स्थान पर कौन सा है? खाद्य सुरक्षा सूचकांक फूड सिक्योरिटी इंडेक्स 2023 जो कि पांचवा संस्करण है, पहले स्थान पर यहाँ पर केरल है। जून 2023 में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के द्वारा नई दिल्ली में पांचवा राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया था। बड़े राज्यों में केरल पहले स्थान पर है, छोटे राज्यों में गोवा पहले स्थान पर रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 का विजेता कौन बना है? वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप 2023 क्रिकेट की एक चैंपियनशिप थी जिसके अंदर पहले स्थान पर रहा है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को 209 रन से हराकर पहली बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप जीती है। वहीं भारत इस टेस्ट चैंपियनशिप में विजय उप विजेता रहा, जबकि 2022 में भारत विजेता रहा था विश्व टेस्ट चैंपियनशिप का। Next question, French Open tennis tournament 2023 इसके अंदर पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर है option A Novak जोकोविच। French Open tennis tournament के पुरुष वर्ग का खिताब नोवाक जोकोविच ने कैस्पर रूड को हराकर जीता है और अपना तेईसवां ग्रैंड स्लैम उन्होंने यहाँ पर जीत लिया है। जबकि इससे पहले के और जो इस पूरे साल में खेले गए थे फ्रेंच कह सकते हैं इनको ग्रैंड स्लैम्स, जिसमें सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन जिसको नोवाक जोकोविच ने जीता है, फ्रेंच ओपन को भी नोवाक जोकोविच ने जीता है, जबकि विंबलडन 2023 को जीता है कार्लोस अल्कराज ने। और अब अभी वर्ष के अंत में यूएस ओपन अभी खेला जाना बाकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 के महिला वर्ग का खिताब किसने जीता है? फ्रेंच ओपन के महिला वर्ग का खिताब जीता है ईगा स्विटेक ने जीता है। फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट में महिला वर्ग का खिताब पोलैंड की ईगा स्विटेक ने करोला करोलिना मुचाओ को हराकर जीता है। वर्ष की शुरुआत में ऑस्ट्रेलियन ओपन खेला गया था, उसको जीता था आर्यना सबलेंका बेलारूस ने। फिर उसके बाद खेला गया फ्रेंच ओपन, इसके अंदर ईगा स्विटेक पोलैंड ने जीता है इसको। उसके बाद खेला गया था विंबलडन 2023 जिसको जीता है मार्केता वाउंडरसोवा चेक रिपब्लिक ने। और वर्ष के अंत में खेला जाता है यूएस ओपन 2023 जिसका आयोजन अभी हो रहा है वर्तमान में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले खेलो इंडिया जनजाति खेल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? पहले खेलो इंडिया जनजाति खेल महोत्सव का आयोजन। Answer right option C, Bhubaneswar. 2023 में खेला पहला खेलो इंडिया जनजाति खेल महोत्सव भुवनेश्वर उड़ीसा में आयोजित किया गया था। पहले संस्करण में 26 राज्यों के 5000 जनजातीय एथलीटों और 1000 अधिकारियों ने इसमें हिस्सा लिया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन के पांचवें संस्करण का आयोजन किया गया था भोपाल में और इसका विजेता रहा था महाराष्ट्र। नेक्स्ट, साइलेंट बार्कर परियोजना के तहत एक ही रॉकेट से 41 उपग्रहों को किस देश ने प्रक्षेपित किया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, चीन। जून 2023 को चीन ने साइलेंट बार्कर परियोजना के तहत लॉन्ग मार्च 2D rocket से उत्तरी चीन में ताइवान सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से एक ही रॉकेट से 41 उपग्रहों को यहाँ पर प्रक्षेपित किया था। एक ही रॉकेट से 26 उपग्रहों को प्रक्षेपित करने का अपना ही राष्ट्रीय रिकॉर्ड हाल ही में चीन ने तोड़ा है और उन्होंने एक साथ 41 उपग्रहों को लॉन्च किया है एक ही रॉकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सात्विक व चिराग शेट्टी की जोड़ी ने पहली बार कौन सा सुपर थाउजेंड वर्ग का पुरुष डबल्स जीता है? आंसर राइट है इसका ऑप्शन डी, कोरियाई ओपन भी जीता है उन्होंने और ये इंडोनेशियाई ओपन जीता है जो कि सुपर थाउजेंड वर्ग का पुरुष डबल्स है ये। जून 2023 में भारत के सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने इंडोनेशिया के जकार्ता में इस्तोरा सेनायन स्टेडियम में खेले गए इंडोनेशियाई open badminton tennis badminton championship 2023 का पुरुष वर्ग का डबल्स इन्होंने यहाँ पर जीत लिया है। इसके अलावा कोरियाई ओपन का भी डबल्स खिताब जीता है इस जोड़ी ने। अगला क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार 2023 के लिए किसको चुना गया है? Peace prize 2023। Answer right है option C, Salman Rushdie. Midnight's Children और द सैटेनिक वर्सेज के प्रसिद्ध ब्रिटिश अमेरिकी लेखक सलमान रश्दी को जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार 2023 से उनको सम्मानित किया गया है। अक्टूबर 2023 में एक समारोह में जर्मन बुक ट्रेड का शांति पुरस्कार उनको दिया जाएगा और घोषणा इसकी हो चुकी है। Salman Rushdie German book trade के शांति पुरस्कार 2023 के लिए। नेक्स्ट, संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए के नेतृत्व वाले आर्टेमिस मिशन समझौते का 27वां सदस्य देश कौन सा बना है? आर्टेमिस मिशन समझौते के अंदर आंसर इसका राइट है भारत।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूएसए की अपनी राजकीय यात्रा के दौरान आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किए और जो वैश्विक अंतरिक्ष सहयोग और चंद्र अन्वेषण के लिए भारत की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। इससे पहले यहाँ पर 26 देशों ने इस समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए थे और सत्ताईसवां देश बना है भारत, जिसने आर्टेमिस समझौते के ऊपर हस्ताक्षर करने वाला सत्ताईसवां देश बना है भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023 के अंदर विश्व की सर्वाधिक प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था कौन सी है? Answer right option A, Denmark. 2023 में international institute for management development के द्वारा प्रकाशित ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2023 में डेनमार्क पहले स्थान पर है, जो कि सबसे प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था के रूप में इनको बताया गया है। दूसरे स्थान पर आयरलैंड है। भारत का स्थान रहा है चालीसवां ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक रॉ हिटमैन के लेखक कौन है? Raw Hitman. Answer right option B, S Hussain Zaidi. अमेरिकी प्रकाशन साइमन एंड शूस्टर के द्वारा प्रकाशित रॉ हिटमैन पुस्तक, जो एक असली रॉ एजेंट की कहानी है, जिसको लेखक एस हुसैन जैदी के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहाँ बनकर तैयार हुआ है? Cable stay rail bridge. Answer है option B, Jammu Kashmir. Anji Khad bridge Jammu Kashmir के कटरा और रियासी को जोड़ने वाला भारतीय रेलवे का देश का पहला केबल स्टे ब्रिज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष पद पर किसको नियुक्त किया गया है? राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन डी, ए के मोहंती को बनाया गया है परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष, एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चीफ बने हैं अजीत कुमार मोहंती, जो एक प्रसिद्ध विज्ञानी हैं और भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र के निदेशक के रूप में कार्य करते हैं। अजीत कुमार मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग के नए अध्यक्ष और परमाणु ऊर्जा विभाग के सचिव के रूप में चुना उनको गया है। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023, इसमें भारत को कौन सा स्थान मिला है? World press freedom index 2023, answer right है, भारत को यहाँ पर एक सौ इकसठवां स्थान मिला है 180 देशों में से। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2023 जारी किया है, जिसमें भारत 180 देशों में से एक सौ इकसठवें स्थान पर आ गया है। 2022 में भारत 150वें स्थान पर था और भारत ग्यारह स्थान नीचे इसमें खिसका है। 180 देशों में से इस बार स्थान रहा है एक सौ इकसठवां, जबकि 2022 में 150वें स्थान पर था।
अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स के द्वारा जारी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में पहले स्थान पर कौन है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। विश्व में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले एथलीट में क्रिस्टियानो रोनाल्डो 136 मिलियन डॉलर के साथ पहले स्थान पर हैं। दूसरे स्थान पर है लियोनेल मेसी 130 मिलियन डॉलर। तीसरे स्थान पर हैं किलियान एम्बापे जो कि 120 मिलियन डॉलर के साथ में तीसरे स्थान पर हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की मेजबानी में एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? आंसर राइट है इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, गोवा। मई 2023 में 4 से लेकर 5 तारीख तक भारत के गोवा में संघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, संघाई सहयोग संगठन के विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की गई थी। 2023 में भारत एससीओ की अध्यक्षता कर रहा है और थीम इसका रखी गई है सिक्योर एससीओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया? पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद। आंसर राइट है ऑप्शन डी, जिसमें यूएई और जर्मनी दोनों ही देशों की संयुक्त अध्यक्षता में पीटर्सबर्ग जलवायु संवाद का आयोजन किया गया था। 2 से लेकर 3 मई 2023 तक जलवायु परिवर्तन पर पीटर्सबर्ग संवाद बर्लिन में आयोजित किया गया था। इसकी मेजबानी जर्मनी और यूएई के द्वारा संयुक्त रूप से की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एकता हार्बर बंदरगाह का शिलान्यास कहाँ किया है? Answer right option C, Maldives. मई 2023 में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और मालदीव की उनकी समकक्ष मारिया दीदी ने मालवीय मालदीव राष्ट्रीय बल के तटरक्षक बलों के लिए एकता हार्बर बंदरगाह की आधारशिला रखी। यह मालदीव के उथुरु थिलाफालू एटोल के सिववारू में स्थित एक बंदरगाह है, एकता हार्बर बंदरगाह, मालदीव्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन कहाँ प्रारंभ किया गया? आसियान शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? Answer right option B, Indonesia. 9 से लेकर 11 मई 2023 तक बयालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन इंडोनेशिया की अध्यक्षता में लाबुआन बाजो इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था और यह बयालीसवां शिखर सम्मेलन है आसियान का, जिसकी थीम रखी गई है ASEAN affairs epicentre of growth. Next question, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक Draupadi Murmu tribal hinterlands to Raisina hills पुस्तक के लेखक कौन है?
आंसर राइट है ऑप्शन बी, कस्तूरी रे। पुस्तक Draupadi Murmu tribal hinterlands to Raisina hills पुस्तक के लेखक कस्तूरी रे हैं। यह पुस्तक एक आदिवासी लड़की की प्रेरणादायक कहानी बताती है जो बाधाओं को पार करते हुए दृढ़ संकल्प और दृढ़ता की प्रतीक बन गई। द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कहाँ पर लिथियम के भंडार पाए गए हाल ही में, जो भारत की 80 प्रतिशत मांग को पूरा करने की क्षमता रखते हैं? लिथियम के भंडार। आंसर राइट है ऑप्शन डी, राजस्थान। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जी एस आई के जी टू सर्वेक्षण के दौरान राजस्थान के नागौर जिले के डेगाना में रेवत पहाड़ी पर लिथियम के भंडार की खोज की गई है, जो भारत की 80 प्रतिशत मांग को पूरा करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया गया है? आंसर राइट ऑप्शन सी, ग्यारह मई को। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस भारत में प्रत्येक वर्ष 11 मई को मनाया जाता है। 2023 की थीम रखी गई है school to startups igniting young minds to innovate. Next, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे 2023 में कब मनाया गया है? ये मनाया गया था हाल ही में तेरह मई को, तेरह मई 2023 को। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस एक वैश्विक आयोजन है जो वर्ष में दो बार आयोजित किया जाता है। वर्ष 2023 में आधिकारिक तौर पर तेरह मई को और आगामी चौदह अक्टूबर को इसका आयोजन किया जाएगा। इस वर्ष तेरह मई को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2023 मनाया गया। थीम इसकी रखी गई है प्रवासी पक्षियों के लिए पानी और इसके महत्व। नेक्स्ट, संघ लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? संघ लोक सेवा आयोग, Union Public Service Commission UPSC. Answer right है ऑप्शन सी, मनोज सोनी। मई 2023 में शिक्षाविद मनोज सोनी ने संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी के इकतीसवें अध्यक्ष के तौर पर शपथ ली। उन्होंने उन्होंने तीसवें अध्यक्ष प्रदीप कुमार जोशी का स्थान लिया है। वर्तमान में आप यूपीएससी के चीफ हैं मनोज सोनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चक्रवात प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन प्रारंभ किया था? आंसर राइट है इस क्वेश्चन का option number C, operation Karuna. मई 2023 में भारत ने चक्रवात मोचा से प्रभावित म्यांमार के लोगों को सहायता के लिए ऑपरेशन करुणा शुरू किया था। भारत ने प्रभावित म्यांमार के लोगों के लिए सबसे पहला यह अभियान प्रारंभ किया है। नेक्स्ट, हाल ही में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? Answer right option C, Japan.
पीएम नरेंद्र मोदी ने जापान के हिरोशिमा शहर में उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लिया। भारत अब तक नौ बार जी सेवन आउटरीच सम्मेलन में भागीदारी कर चुका है। जापान ने शक्तिशाली समूह के वर्तमान अध्यक्ष के रूप में जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी 2023 में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया गया है? इंटरनेशनल बायोडायवर्सिटी डे कब मनाया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, 22 मई को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। प्रत्येक वर्ष 22 मई को विश्व पृथ्वी के विविध पारिस्थितिकी तंत्रों की समझ बढ़ाने और संरक्षण को प्रोत्साहित करने के लिए जैव विविधता अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाता है। इस वर्ष 2023 में इसकी थीम रखी गई है from agreement to action, build back biodiversity. 22 मई अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वाड शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? क्वाड शिखर सम्मेलन, क्वाड समिट 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, जापान। 20 मई 2023 को हिरोशिमा जापान के में आयोजित क्वाड शिखर सम्मेलन में चार देशों के नेताओं ने हिस्सा लिया था। 2024 में होने वाले क्वाड शिखर सम्मेलन की मेजबानी भारत करेगा। क्वाड में शामिल देश कौन से हैं? भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2023, answer right option A, Georgi Gospodinov इनका नाम है। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं जॉर्जी गोस्पोडिनोव। मई 2023 में बल्गेरियाई लेखक जॉर्जी गोस्पोदिनोव को और अनुवादक एंजेला रोडेल ने टाइम शेल्टर के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है, जबकि 2022 में गीतांजलि श्री को दिया गया था यह अवार्ड अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार टॉम ऑफ सेंट के लिए। नेक्स्ट, तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटीज गेम्स 2022 का आयोजन कहाँ किया गया है? आंसर राइट है option A, Uttar Pradesh. Khelo India universities games का तीसरा सीजन 23 मई से उत्तर प्रदेश में शुरू हुआ। आधिकारिक उद्घाटन समारोह 25 मई 2023 को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में किया गया था और समापन समारोह 3 जून 2023 को वाराणसी में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीएम नरेंद्र मोदी ने 28 मई 2023 को नए संसद भवन का उद्घाटन किसकी जयंती के ऊपर किया है? उस दिन किसकी जयंती थी 28 मई को? आंसर राइट है ऑप्शन ए, वीर सावरकर। 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीर सावरकर, मशहूर हिंदुत्व विचारक विनायक दामोदर सावरकर की 140वीं जयंती के अवसर पर नए संसद भवन का उद्घाटन किया।
अगला क्वेश्चन है, इसरो ने किस नाम से नेविगेशन की दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया है? Answer right option C N V S zero one. मई 2023 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से G S L V F twelve के जरिए देश के नेविगेशन में दूसरी पीढ़ी के पहले उपग्रह एन वी एस जीरो वन का सफल प्रक्षेपण किया है। अगला क्वेश्चन है, सत्तावनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? Fifty seventh Jnanpith award. Answer right option C Damodar Mauzo. Goa के लघु कथा लेखक, उपन्यासकार, आलोचक और कोंकणी में पटकथा लेखक दामोदर मौजो को भारत के सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान सत्तावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस बाईस से इनको सम्मानित किया गया है। छप्पनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता असमिया कवि नीलमणि फूकन थे, जबकि सत्तावनवें अवार्ड के विजेता हैं दामोदर मौजो। अगला क्वेश्चन, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त पद पर किसे नियुक्त किया गया है? केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? Answer right option C Praveen Kumar Srivastava. मई 2023 में प्रवीण कुमार श्रीवास्तव को केंद्रीय सतर्कता आयुक्त सीवीसी के रूप में इनको नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 में भारत का कौन सा स्थान है? World press freedom index. Right है ए, भारत का स्थान है एक सौ इकसठवां। वैश्विक मीडिया निगरानी संस्था है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की ताजा रिपोर्ट के अनुसार 2023 में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत 180 देशों में से एक सौ इकसठवें स्थान पर है। सूचकांक में पहले स्थान पर नॉर्वे है और सूचकांक में सबसे नीचे स्थान है उत्तर कोरिया का, जो कि 180वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस्ती योजना जो हाल ही में शुरू की गई है, इसका संबंध किससे है? मिस्ती योजना। आंसर राइट ऑप्शन सी है मैंग्रोव फॉरेस्ट। मिस्ती योजना जिसका पूरा नाम हो जाता है mangrove initiative for shoreline habitats and tangible incomes. इस योजना का शुभारंभ एक फरवरी को किया गया था। मंत्रालय का नाम है पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय और इस योजना का उद्देश्य है भारतीय तटों पर मैंग्रोव पारिस्थितिकी को संरक्षित और पुनर्जीवित करना है। वित्त पोषण, भारत सरकार इस परियोजना की लागत 80% शेयर करती है, जबकि राज्य सरकार 20% इसमें योगदान देती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जुलाई 2023 में हुए एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई थी? जुलाई 2023 में हुए एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी, राइट आंसर है ऑप्शन डी, भारत के द्वारा एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी की गई थी। तीन से लेकर चार जुलाई 2023 को नई दिल्ली में शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ शिखर सम्मेलन की मेजबानी शिखर सम्मेलन में भारत के द्वारा की गई थी। इसकी थीम रखी गई है सिक्योर एससीओ। नेक्स्ट, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वैश्विक सैन्य खर्चे के मामले में भारत कौन से स्थान पर है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, चौथे स्थान पर है भारत। हाल ही में स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शांति संगठन सिपरी के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है, military spending across the globe, जिसमें पहले स्थान पर है संयुक्त राज्य अमेरिका पहले स्थान पर है, जबकि भारत का स्थान यहाँ पर है चौथा, दूसरे पे चीन है, तीसरे पे रूस, भारत का स्थान है चौथा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व पृथ्वी दिवस 2023, वर्ल्ड अर्थ डे 2023, ये कब मनाया गया है? वर्ल्ड अर्थ डे ये मनाया गया है 22 अप्रैल 2023 को मनाया गया हाल ही में। हर साल 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस यानी कि वर्ल्ड अर्थ डे के रूप में मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य होता है पृथ्वी के संरक्षण और पर्यावरण को लेकर लोगों के बीच जागरूकता पैदा करना। इस साल पृथ्वी दिवस की थीम रखी गई थी इन्वेस्ट इन अवर प्लैनेट, यानी हमारे ग्रह में निवेश करें, और ये तिरपनवा विश्व पृथ्वी दिवस मनाया गया था 22 अप्रैल 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश कौन सा बना है? शीर्ष व्यापारिक भागीदार देश, आंसर राइट है ऑप्शन ए, अमेरिका। अमेरिका बीते वित्त वर्ष 2022-23 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार देश बन गया है। दोनों देशों में के बीच में एक सौ अट्ठाईस पॉइंट पचपन अरब डॉलर का व्यापार हुआ है। ये बताता है कि दोनों देशों में आर्थिक संबंध और मजबूत हो रहे हैं। तो अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है वित्त वर्ष 2022-23 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुलाई 2023 में जारी फीफा की नवीनतम फुटबॉल रैंकिंग में भारतीय फुटबॉल टीम कौन से स्थान पर है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, नाइन्टी नाइन्थ रैंक पर है भारत। जुलाई 2023 की फीफा पुरुष विश्व रैंकिंग अपडेट में भारतीय फुटबॉल टीम को निन्यानवे स्थान पर रखा गया है, जबकि अर्जेंटीना पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित पहले डब्ल्यूपीएल खिताब वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 के खिताब का कौन सी टीम ने जीता है? Answer right option A, Mumbai Indians. Mumbai Indians ने मुंबई के ब्रबर्न स्टेडियम में खेले गए महिला प्रीमियर लीग 2023 के फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स को सात विकेट से हराकर मुंबई इंडियंस ने डब्ल्यूपीएल पहले का खिताब जीत लिया है। दिल्ली कैपिटल्स के खिलाड़ी मैग लैनिंग को ऑरेंज कैप दिए गए हैं, यानी कि सबसे ज़्यादा रन बनाए उन्होंने, और मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी हेली मैथ्यूज को पर्पल कैप दिया गया, यानी कि सबसे अधिक उन्होंने विकेट लिए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो ने किस अंतरिक्ष एजेंसी के साथ मिलकर निसार नामक एक पृथ्वी विज्ञान उपग्रह का निर्माण किया है? N I S A R. Answer right है ऑप्शन ए नासा। नासा के द्वारा हाल ही में इसरो के साथ मिलकर एन आई एस ए आर नामक एक, जिसका पूरा नाम हो जाता है NASA ISRO synthetic aperture radar, तो पूरा नाम है। और वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष हैं एस सोमनाथ, संस्थापक इसरो के थे रहे थे डॉक्टर विक्रम साराभाई। नासा का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी स्थित है और नासा के वर्तमान में प्रशासक हैं बिल नेल्सन। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह अप्रैल को किस राज्य में बी आर अंबेडकर को समर्पित स्टैच्यू ऑफ नॉलेज का अनावरण किया गया? स्टैच्यू ऑफ नॉलेज का आंसर राइट है ऑप्शन सी महाराष्ट्र। अप्रैल 2023 में महाराष्ट्र के लातूर शहर में डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की 70 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया गया था। इस अनावरण समारोह में केंद्रीय मंत्रियों किरण रिजिजू और रामदास अठावले उपस्थित रहे थे। Next question, world happiness report 2023 यानी कि जो खुशहाल देशों की जो सूचकांक जारी किया जाता है उसके अंदर सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है? राइट है आंसर है ऑप्शन ए फिनलैंड। 2023 का वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट हाल ही में जारी किया गया है, जिसके अंदर फिनलैंड दुनिया का सबसे खुशहाल देश बना है। तो छः साल से लगातार फिनलैंड पहले स्थान पर बना आ रहा है सबसे खुशहाल देशों की सूची में, सबसे ऊपर है। उसके बाद आता है डेनमार्क, आइसलैंड, इसराइल आदि। जबकि Bharat world happiness report ranking में 126वें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यास सम्मान 2022 से किससे सम्मानित किया गया है? व्यास सम्मान 2022 ऑप्शन बी है डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी। प्रसिद्ध हिंदी लेखक डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी के 2018 के व्यंग उपन्यास पागलखाना को बत्तीसवें व्यास सम्मान के रूप में चुना गया है। डॉक्टर चतुर्वेदी के पागलखाना को प्रतिष्ठित लेखक प्रोफेसर रामजी तिवारी के नेतृत्व में इनको सम्मान के लिए चुना गया है। के के बिरला फाउंडेशन ने उन्नीस सौ इक्यानवे में वार्षिक व्यास सम्मान की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांचवा आसियान व्यापार भारत व्यापार शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? Fifth ASEAN Indian business summit इसका आयोजन किया गया है ऑप्शन डी कुआलालंपुर। पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन का आयोजन 6 मार्च 2023 को कुआलालंपुर में किया गया था। वर्तमान में आसियान में सदस्य देश कौन कौन से हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर 10 सदस्य देश हैं, जिसमें Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Brunei, Laos, Myanmar, Cambodia और वियतनाम जैसे 10 सदस्य देश इसमें शामिल हैं। नेक्स्ट, हाल ही में उत्तर पूर्व के पहले संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का शिलान्यास कहाँ पर किया गया? आंसर राइट है ऑप्शन सी असम।
असम में उत्तर पूर्व का पहला संपीड़ित बायोगैस संयंत्र परियोजना शिलान्यास मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा के द्वारा किया गया था। यह प्लांट नवंबर 2023 में काम करना शुरू कर देगा। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस यानी कि नेशनल सिक्योरिटी डे कब मनाया गया है हाल ही में? आंसर राइट ऑप्शन डी, 4 मार्च 2023 को। सुरक्षित कामकाजी माहौल को बढ़ावा देने के उद्देश्य से प्रत्येक चार वर्ष प्रत्येक वर्ष 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। वर्ष 2023 में बावनवां राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया है। इसकी थीम है हमारा उद्देश्य है शून्य नुकसान, यानी कि our aim zero harm. Next, हाल ही में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा पांचवां जन औषधि दिवस किस थीम के साथ मनाया गया? पांचवां जन औषधि दिवस, आंसर राइट है ऑप्शन डी, जन औषधि सस्ती भी अच्छी भी। प्रत्येक वर्ष 7 मार्च को जन औषधि दिवस के रूप में मनाया जाता है। पांचवें जन औषधि दिवस की थीम है जन औषधि सस्ती भी अच्छी भी। पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 1 जुलाई 2015 को जन औषधि दिवस की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा माउंट मेरापी जिसमें विस्फोट हुआ था, ये कहाँ पर स्थित है? Mount Merapi, Mount Merapi Indonesia में स्थित है। 11 मार्च 2023 को विश्व के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी में से एक इंडोनेशिया का माउंट मेरापी ज्वालामुखी में फट गया था। गर्म राख के बादल और चट्टान, लावा, गैस का मिश्रण आसपास गांवों में फैल गया था। ज्वालामुखी इंडोनेशिया की सांस्कृतिक राजधानी योग्याकार्ता के पास जावा द्वीप पर स्थित है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा बना है? World longest railway platform, answer right option C, Siddharudha Swami. PM Modi ने कर्नाटक राज्य के हुबली में सिद्धारूढ़ स्वामी रेलवे स्टेशन पर 1.5 किलोमीटर लंबा यानी कि लगभग 1507 मीटर विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म स्थापित किया गया है। दक्षिण पश्चिमी रेलवे जोन में स्थित हुबली के इस सबसे लंबे प्लेटफॉर्म को Guinness book of world records में दर्ज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत का पहला जियोलॉजिकल पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? भारत का पहला first geological park, answer right है ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश। भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान मध्य प्रदेश के जबलपुर के लमेटा में नर्मदा नदी पर बनने जा रहा है। खनन मंत्रालय के तहत भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण द्वारा पार्क के लिए मंजूरी दी गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? राइट आंसर ऑप्शन डी है, जिसके अंदर एमसी मैरीकॉम और फरहान अख्तर दोनों को बनाया गया है वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप का ब्रांड एम्बेसडर।
15 से लेकर 26 मार्च 2023 को नई दिल्ली के इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी की गई थी। एमसी मैरीकॉम और फरहान अख्तर को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। तीसरी बार भारत ने मेजबान देश के रूप में भूमिका निभाई है। अगला क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया के हॉकी इंडिया के द्वारा पुरुष वर्ग का प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसको दिया गया है? Option C Hardik Singh. Hockey के मिडफील्डर हार्दिक सिंह और गोलकीपर सविता पूनिया को पुरुष और महिला के लिए भारतीय hockey player of the year 2022 पुरस्कार में सम्मानित किया गया है। इसके अलावा एफआईएच पुरुष वर्ग का अवार्ड हरमनप्रीत सिंह को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वाटर डे ये मनाया जाता है 22 मार्च को। विश्व जल दिवस 22 मार्च 2023 को मनाया गया हाल ही में, जिसकी थीम रखी गई थी त्वरित परिवर्तन, यानी कि एक्सेलरेटिंग चेंजेस। नेक्स्ट, पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया था? First United Nations water summit 2023। Answer right है ऑप्शन डी न्यूयॉर्क। 22 से लेकर 24 मार्च 2023 तक संयुक्त राष्ट्र के 50 वर्षों में पहला संयुक्त राष्ट्र जल सम्मेलन 2023 न्यूयॉर्क अमेरिका में सतत विकास के लिए जल विषय के साथ आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में स्थित गंधमर्दन की पहाड़ियों को देश का सैंतीसवां जैव विविधता विरासत स्थल घोषित किया गया? Thirty seventh biodiversity heritage site. Answer right Odisha. Odisha सरकार ने बोलांगीर और बरगढ़ जिलों में फैला गंधमर्दन की पहाड़ी को राज्य की तीसरी जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में घोषित किया है। यह पहाड़ी श्रृंखला, जिसे आयुर्वेदिक स्वर्ग के रूप में भी जाना जाता है, यह भारत का सैंतीसवां जैव विविधता विरासत स्थल के रूप में मान्यता प्राप्त हुई है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई दिल्ली में आयोजित विश्व महिला मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत के लिए किसने स्वर्ण पदक जीता? आंसर राइट है ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, जिनके अंदर निखत जरीन, लवलीना बोरगोहेन, नीतू घनघास, इन तीनों ने ही भारत को स्वर्ण पदक दिलवाया है। 15 मार्च से लेकर 26 मार्च 2023 तक आयोजित महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का तेरहवां संस्करण आयोजित किया गया था, जिसमें भारत को नीतू घनघास 48 किलोग्राम, लवलीना बोरगोहेन 75 किलोग्राम, स्वीटी बूरा इक्यासी किलोग्राम, निखत जरीन 50 किलोग्राम, चारों ने ही भारत को यहाँ पर गोल्ड मेडल दिलवाया है। Next question, BBC Indian sports women of the year 2022 का अवार्ड किसको दिया गया है? बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स वुमेन 2022 के लिए ऑप्शन डी मीराबाई चानू।
Tokyo Olympic खेलों की रजत पदक विजेता भारोत्तोलक मीराबाई चानू को BBC Indian sports women of the year का अवार्ड को दिया गया है। मणिपुर की इस 28 वर्षीय भारोत्तोलक को 2021 में भी यह पुरस्कार जीतने के लिए बाद लगातार दो दो बार पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला एथलीट बनी है। 2021 में भी और 2022 में भी बनी है BBC Indian sports women of the year. Next question, फरवरी 2023 में आयोजित महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किस देश ने जीता था? Right answer option B, Australia. ICC महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का आयोजन 10 से लेकर 26 फरवरी 2023 को साउथ अफ्रीका में किया गया था। फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने दक्षिण अफ्रीका को 11 रन से हराकर छठी बार ट्रॉफी पर कब्जा किया। Player of the series Ashleigh Gardner रही थी। Next question, US chambers of commerce की अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत का क्या स्थान रहा है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, बयालीसवां स्थान रहा है भारत का। यूएस चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2023 में भारत बयालीसवें स्थान पर है। पहले स्थान पर है America. Next, best adventure tourism destination award 2023 किस राज्य को मिला है? Right answer option B, Jammu Kashmir. Best adventure tourism destination award. India Today tourism survey ने जम्मू कश्मीर पर्यटन को सर्वश्रेष्ठ साहसिक पर्यटन पुरस्कार के लिए चुना है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, डेबरीगढ़ को नए टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी किस राज्य सरकार के द्वारा दी गई है? डेबरीगढ़, ऑप्शन ए ओडिशा। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण ने डेबरीगढ़ को ओडिशा का राज्य का नया टाइगर रिजर्व बनाने की मंजूरी प्रदान की है। डेबरीगढ़ ओडिशा राज्य का तीसरा टाइगर रिजर्व होगा। मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नीति आयोग का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? नीति आयोग का नया सीईओ हाल ही में नियुक्त किया गया है option B, B V R Subrahmanyam. फरवरी 2023 में केंद्र सरकार ने नीति आयोग के सीईओ के रूप में बी वी आर सुब्रमण्यम को नियुक्ति को मंजूरी प्रदान की है। बी वी आर सुब्रमण्यम ने परमेश्वरन अय्यर की जगह ली है। परमेश्वरन अय्यर के विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त होने के बाद यह पद खाली हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2023 में आयोजित रणजी ट्रॉफी का फाइनल किस टीम ने जीता है? किस राज्य की टीम ने जीता है? आंसर राइट है option A, Saurashtra. Ranji trophy 2023 का फाइनल कोलकाता के ईडन गार्डन्स मैदान में खेला गया था। फाइनल में सौराष्ट्र की टीम ने बंगाल को 9 विकेट से हराकर जीत लिया है। इससे पहले सौराष्ट्र ने 2019-20 का फाइनल भी जीता था। Next question, Khelo India youth games के पांचवें संस्करण में पहले स्थान पर कौन सा राज्य रहा? Answer right option A, Maharashtra.
खेलो इंडिया यूथ गेम्स के पांचवें संस्करण में महाराष्ट्र पहले स्थान पर रहा, दूसरे स्थान पर हरियाणा रहा और तीसरे स्थान पर एमपी मध्य प्रदेश रहा। पांचवें संस्करण का आयोजन भोपाल के मध्य प्रदेश में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने तरल नैनो यूरिया उर्वरक संयंत्र की आधारशिला कहां पर रखी है? ऑप्शन राइट है ऑप्शन डी झारखंड। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह के द्वारा झारखंड के देवघर जिले में 450 करोड़ रुपए के इफ्को नैनो यूरिया तरल उर्वरक संयंत्र की आधारशिला रखी गई, जो इफ्को को पांचवी उर्वरक इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया गया है? वर्ल्ड वेटलैंड्स डे ये मनाया जाता है दो फरवरी को मनाया गया है। विश्व आर्द्रभूमि दिवस प्रत्येक वर्ष दो फरवरी को मनाया जाता है। पहली बार विश्व आर्द्रभूमि दिवस दो फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे को मनाया गया था। 2023 की थीम रखी गई है it's time for wetlands restoration. Next question, हाल ही में आयोजित ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस 2023 का पुरुष वर्ग का खिताब किसने जीता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस 2023 का पुरुष वर्ग का खिताब जीता है। फाइनल में स्टेफानोस सित्सिपास को हराकर ये खिताब उन्होंने जीता है। ये उनका बाईस बाईसवां ग्रैंड स्लैम अवार्ड रहा था। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस में महिला वर्ग की विजेता कौन बनी है 2023 के लिए? यह टूर्नामेंट वर्ष की शुरुआत में खेला जाता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन होता है, उसके बाद फिर विंबलडन और लास्ट में होता है यूएस ओपन। इसमें विजेता रही है ए सबलेंका ऑस्ट्रेलियाई ओपन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स की विजेता आर बोनी गैब्रियल किस देश की हैं? आंसर राइट है ऑप्शन बी अमेरिका। इकहत्तरवें मिस यूनिवर्स पेजेंट का आयोजन अमेरिका के लुइसाना स्टेट के न्यू ऑरलियन्स शहर में किया गया था। विश्व की चौरासी देशों की प्रतिभागियों को मात देने के बाद अमेरिका की आर बोनी गैब्रियल अपने ताज नाम किया। उन्हें पूर्व मिस यूनिवर्स भारत की हरनाज संधू ने अपना ताज पहनाया। नेक्स्ट, हाइड्रोजन संचालित ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश कौन सा है? आंसर राइट है ऑप्शन ए चीन। चीन हाइड्रोजन संचालित शहर ट्रेन शुरू करने वाला एशिया का पहला देश और विश्व का दूसरा देश बना है। सितंबर 2022 में हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेनों की शुरुआत करने वाला विश्व का पहला देश जर्मनी था। नेक्स्ट, हाल ही में जातीय और आर्थिक गणना 2023 किस राज्य ने प्रारंभ की है? आंसर राइट है ऑप्शन बी बिहार। सात जनवरी 2023 को बिहार में जातीय और आर्थिक गणना शुरू हुई है। पूरी प्रक्रिया दो चरणों में होगी, जिसका पहला चरण 21 जनवरी तक चला, दूसरा चरण 1 से 30 अप्रैल 2023 तक चला। बिहार से पहले राजस्थान और कर्नाटक में भी जातीय गणनाएं हो चुकी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में नीली अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने के लिए समुद्रयान मिशन किसने शुरू किया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज। केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के द्वारा शुरू किए गए समुद्रयान मिशन के तहत तीन व्यक्तियों को मत्स्य नामक एक वाहन से समुद्र की 6000 मीटर की गहराई में अन्वेषण के लिए भेजा जाएगा, समुद्रयान मिशन। नेक्स्ट, सबसे कम उम्र में दोहरा शतक लगाने वाले वनडे क्रिकेट में कौन क्रिकेटर बने हैं? राइट आंसर भारत के शुभमन गिल। हैदराबाद में आयोजित भारत न्यूजीलैंड के बीच पहले एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच में भारतीय टीम के युवा बल्लेबाज शुभमन गिल ने 23 वर्ष 132 दिन में वनडे क्रिकेट में अपना पहला दोहरा शतक लगाया था। इससे पहले ईशान किशन 24 वर्ष 145 दिन के अंदर दोहरा शतक लगाया था बांग्लादेश के खिलाफ। नेक्स्ट, हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का आयोजन कहां पर किया गया था? हॉकी वर्ल्ड कप 2023, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ओडिशा। हॉकी विश्व कप 2023 का आयोजन विश्व कप जो कि पंद्रह संस्करण था विश्व कप का, ओडिशा भारत में इसका आयोजन किया गया था। फाइनल में जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर खिताब अपने नाम किया। 2026 में होने वाले हॉकी विश्व कप का आयोजन बेल्जियम और नीदरलैंड्स में होगा। नेक्स्ट, हाल ही में चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन बने हैं? Right answer option B, Abdel Fattah al Sisi. मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल फतेह अल सिसी भारत के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में पहली बार शामिल हुए हैं। मिस्र की सेना में एक सैन्य दल ने भी इस गणतंत्र दिवस परेड में भागीदारी दी थी। नेक्स्ट, हाल ही में आयोजित गणतंत्र दिवस समारोह 2023 में सर्वश्रेष्ठ झांकी किस राज्य की घोषित की गई है? Right answer option C, Uttarakhand. गणतंत्र दिवस 2023 समारोह में न्यायाधीशों के पैनल ने उत्तराखंड के इस झांकी को पहला स्थान दिया है। Next, Bharat scout and guides के 18वें राष्ट्रीय जम्बोरे का उद्घाटन कहां पर किया गया था? राष्ट्रीय जम्बोरे का कार्यक्रम का आयोजन कहां किया गया था? Answer right option A, Pali. राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 4 जनवरी 2023 को राजस्थान के पाली जिले के रोहट में 18वें राष्ट्रीय स्काउट एंड गाइड जम्बूरी का उद्घाटन किया था। थीम रखी गई थी शांति के साथ प्रगति। नेक्स्ट, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहां पर सियोम पुल का उद्घाटन किया है? सियोम पुल। Answer right option D, Arunachal Pradesh. रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश की सियोम पुल का उद्घाटन किया है। साथ ही उन्होंने सीमा सड़क संगठन द्वारा पूरी की गई 27 आधारभूत परियोजनाओं का भी उद्घाटन किया। नेक्स्ट, भारत के द्वारा जी ट्वेंटी के कौन से शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता 2023 में की गई है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, अठारहवां जी ट्वेंटी सम्मेलन था जो कि जिसका आयोजन भारत में किया गया था। भारत ने अध्यक्षता निभाई थी 2023 में इसके लिए।
भारत द्वारा जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की गई, जिसके तहत भारत 2023 में अठारहवें शिखर सम्मेलन की, का आयोजन भारत में किया गया था। सत्रहवां शिखर सम्मेलन की मेजबानी इंडोनेशिया बाली के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहला वीर बाल दिवस कब मनाया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन डी 26 दिसंबर। पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा 26 दिसंबर 2022 को मेजर ध्यानचंद राष्ट्रीय स्टेडियम में वीर बाल दिवस के रूप में मनाया गया था। पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के दिन 9 जनवरी 2022 को घोषणा की गई थी कि गुरु गोविंद सिंह जी के पुत्रों साहिबजादों बाबा जोरावर सिंह और बाबा फतेह सिंह की शहादत को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फुटबॉल खिलाड़ी मेसी की कप्तानी में अर्जेंटीना ने किस देश को हराकर फुटबॉल विश्व कप 2022 जीता है? Answer right option B France. 18 दिसंबर 2022 को कतर के लुसेल स्टेडियम में खेले गए फीफा विश्व कप फाइनल में अर्जेंटीना ने फ्रांस को पेनल्टी शूटआउट शूटआउट में चार दो से हराकर 36 वर्ष के बाद वर्ल्ड कप खिताब जीता है। वर्ल्ड कप के इतिहास में तीसरी बार हुआ है जब फैसला पेनल्टी शूटआउट में किया गया था। गोल्डन बूट मिला है फ्रांस के एम्बापे को, जबकि गोल्डन बॉल मिली है अर्जेंटीना कप्तान लियोनेल मेसी को। नेक्स्ट, हाल ही में मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया है? ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी 10 दिसंबर को। प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत संयुक्त राष्ट्र महासभा ने वर्ष 1948 में की गई थी। इस वर्ष 2023 की थीम रखी गई है डिग्निटी, फ्रीडम और justice for all. Next, NABARD के अध्यक्ष हाल ही में कौन बनाए गए हैं? नाबार्ड के अध्यक्ष। आंसर राइट है ऑप्शन डी साजी केवी। राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी नाबार्ड के हाल ही में अध्यक्ष बने गए साजी केवी। नेक्स्ट, भारतीय स्टार भारतीय स्टार हैं वेट लिफ्टर मीराबाई चानू ने विश्व चैंपियनशिप 2022 में कौन सा पदक जीता था? Answer right option B silver medal, रजत पदक जीता था। भारत की star weight lifter Mirabai Chanu ने कलाई की चोट के बावजूद वर्ल्ड चैंपियनशिप 2022 में 200 किलोग्राम वजन उठाकर रजत पदक जीता है। और टोक्यो ओलंपिक में रजत पदक विजेता मीराबाई चानू उनचास किलोग्राम वर्ग में इन्होंने रजत पदक भारत को दिलवाया था टोक्यो ओलंपिक में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? आंसर राइट है ऑप्शन बी पीटी उषा। महान एथलीट पीटी उषा जो कि भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष बनी है, भारतीय ओलंपिक संघ के पिचानवे साल के इतिहास में अध्यक्ष बनने वाली पहली ओलंपियन बनी है। अठावन साल की पीटी उषा भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला है। अगला क्वेश्चन है, Time person of the year 2022 किसको दिया गया था? Time person of the year 2022 यह दिया गया है व्लादिमीर जेलेंस्की को।
टाइम मैगजीन ने यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को द स्पिरिट ऑफ यूक्रेन को साल 2022 का पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया गया है, जबकि 2021 में पर्सन ऑफ द ईयर चुने गए थे टेस्ला के सीईओ एलन मस्क 2021 के लिए थे। नेक्स्ट, 2022 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड किसे दिया गया? Answer right option B Sharath Kamal. भारतीय राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 की जो घोषणा की गई थी, इसके अंदर शरत कमल जो कि टेनिस के खिलाड़ी हैं, उनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड दिया गया था। नेक्स्ट, 2022 में ऑस्ट्रेलिया में खेले गए T twenty cricket world cup का विजेता कौन बना था? आंसर राइट है ऑप्शन सी इंग्लैंड। इंग्लैंड ने टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 में फाइनल में पाकिस्तान को हराकर खिताब जीता है। नेक्स्ट, हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश ने फीफा अंडर 17 महिला फुटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब जीता है? आंसर राइट है ऑप्शन ए स्पेन। स्पेन ने कोलंबियाई टीम को हराकर फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का खिताब जीता है। स्पेन ने खिताब दूसरी बार जीता है। भारत ने पहली बार सातवें फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा 103वां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? ऑप्शन राइट है डी ईडब्ल्यूएस, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए। नवंबर 2022 में उच्चतम न्यायालय ने सामान्य वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को इकोनॉमिक वीकर सेक्शन ईडब्ल्यूएस में 10% आरक्षण के प्रावधान को बरकरार रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट की शुरुआत निम्न में से कौन से देश इसमें शामिल नहीं है इस अलायंस के अंदर? ऑप्शन डी पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है। संयुक्त अरब अमीरात और इंडोनेशिया ने विश्व में मैंग्रोव पारिस्थितिकी तंत्र के संरक्षण और बहाली के लिए संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन कॉप 27 में मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट की शुरुआत की, जिसमें भारत, ऑस्ट्रेलिया, जापान, स्पेन और श्रीलंका इसमें शामिल है इस संगठन में। Next, Khelo India national universities games की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहा है 2023-24 में? हम्म option D Uttar Pradesh. Next, PM Narendra Modi के द्वारा स्टेच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण कहां पर किया गया? ऑप्शन राइट है बी बेंगलुरु। 11 नवंबर को पीएम नरेंद्र मोदी ने बेंगलुरु अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के परिसर में बेंगलुरु के संस्थापक नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया। इसके अलावा स्टेच्यू ऑफ यूनिटी आपको पता है एक मीटर की है, जो विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है। स्टेच्यू ऑफ इक्वलिटी जो कि पैंसठ पॉइंट आठ मीटर हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। नेक्स्ट, पेरिस ओलंपिक और पैरा ओलंपिक 2024 के लिए शुभंकर की घोषणा कर दी गई है, उनके क्या नाम है? ऑप्शन राइट है ए फिजियन कैप।
फ्रांस के अंदर होना है 2024 के अंदर ओलंपिक, जिसके लिए ओलंपिक और पैरा ओलंपिक दोनों ही के लिए यहाँ पर शुभंकर घोषणा कर घोषणा कर दी गई है। इसे लिबर्टी कैप भी कहा जाता है, फिजियन कैप कहते हैं। नेक्स्ट, यूएन सर्वोच्च पर्यावरण पुरस्कार चैंपियन ऑफ द अर्थ 2022 किस भारतीय को दिया गया है? ये दिया गया है डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फीफा ने 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉल का अवार्ड किसको दिया है? फीफा के द्वारा सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर का अवार्ड दिया गया है अर्जेंटीना के कैप्टन लियोनल मेसी को। अर्जेंटीना के लियोनल मेसी 2022 में सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी बने हैं। ठीक दोस्तों, ये थे हमारे घटना चक्र करंट अफेयर मैगजीन के जनवरी से लेकर अगस्त 2023 संस्करण के टॉप इंपॉर्टेंट 125 MCQs की क्विज। अगर आपने ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपके इस क्विज़ के अंदर क्विज रूपी जो वीडियो था हमारा, इसके अंदर आपके 100 प्लस क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं तो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है। अगर आपके 100 प्लस नहीं हो पा रहे हैं तो आपको और करंट अफेयर्स के पढ़ने की आवश्यकता है, जिसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके इसको देख सकते हैं। हर मंथ की वीडियो अवेलेबल रहेंगे। इसके अलावा इस वीडियो की जो PDF रहेगी वो आपको बिल्कुल फ्री में रहेगी इस वीडियो के लिए। वो आप हमारे इस Android App के ऊपर जाके इस PDF को आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं जाके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।